आज 17 मार्च 2022 को कोचिंग का स्थापना दिवस है। यह इसका चौदहवां स्थापना दिवस है। अर्थात कोचिंग अपना तेरह वर्ष पूरा कर चुका है और चौदहवें वर्ष में आज से प्रवेश कर रहा है। इस अवसर पर कुचायकोट प्रखंड के सभी निवासियों को पूरे हृदय से मेरा नमस्कार। आपका जो भी सहयोग इतने दिनों में मिला, जो भी सम्मान मिला, उसके लिए हमेशा मैं अनुग्रहित रहूँगा। और परमात्मा से यही प्रार्थना है कि आप सभी भी खुश हों, इंजॉय करें अपने लाइफ को अधिक से अधिक। इस कोचिंग की स्थापना 17 मार्च 2009 को हुई थी और आज पूरे तेरह वर्ष उसके बीत गए। पीछे मुड़ के जब देखता हूँ तो लगता है कि इतना लंबा समय बहुत जल्दी बीत गया। ऐसा इसलिए संभव हो सका क्योंकि मैं अपने कर्म में निरंतर डूबा रहा और निश्चित रूप से आप सभी का भी सहयोग मिला। अच्छे स्टूडेंट्स मिले मुझे, अच्छे गार्जियंस मिले और उनका एक लाभ ये भी हुआ कि कोचिंग संस्था के द्वारा बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट टॉपर और स्टेट टॉपर तक हमारे बच्चे आए। तो एक पीछे जब घूम के देखता हूँ तो एक यात्रा सुखद मालूम पड़ती है कि इस कोचिंग के माध्यम से बहुत सारे बच्चों को उचित गाइडलाइन मिला, जिसके चलते आज देश विदेश में हज़ारों ऐसे बच्चे हैं जो सरकारी और विभिन्न गैर सरकारी संस्थाओं में, कंपनियों में काम करके अपने जीवन यापन को सुचारू ढंग से चला रहे हैं। आज मैं थोड़ी कोचिंग की स्थापना की भूमिका के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ। एक्चुअली मूल रूप से मैं हाजीपुर का हूँ और यहाँ पर मेरा एडमिशन हुआ था पॉलीटेक्निक कॉलेज सिपाया में, इलेक्ट्रिकल मेरा ब्रांच था। 2007 से 10 हम लोगों का सेशन था। उसी पीरियड में मैं यहीं रह के पढ़ता था। तो कुछ जगहों पर जाने के क्रम में मुझे बच्चों के द्वारा यह आग्रह किया गया कि सर कोई अपना सेंटर डालते तो हम लोग वहाँ के पढ़ते। उन्हीं के आग्रह पर एक सेंटर को डाला गया और कोचिंग का नाम आचार्य रजनीश कोचिंग रखा गया। और उसके बाद ये 2009 की बात है, फिर 9, 10, 11, 7 से 10 हम लोग का सेशन था और 11 तक चलने के बाद 12 में 2012 में फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट टॉपर कोचिंग से आया वरुण कुमार बलवंत सागर। उसके बाद तो लगातार डिस्ट्रिक्ट टॉपर में कोई ना कोई अपना स्टूडेंट रहा है, एक दो वर्षों को छोड़ के। फिर 2020 में स्टेट टॉपर भी हमारे कोचिंग की एक छात्रा नेहा आई।
तो अभी बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं मिलने, एक से स्टूडेंट जो पास आउट हो चुके हैं, कोई किसी पद पर है, कोई किसी पद पर, कोई ये बिज़नेस कर रहा है, कोई वो, कोई अच्छा सा शॉप चला रहा है। तो इन सब चीज़ों को जान के सुन के खुशी मिलती है कि चलो मैंने जो डिसीज़न लिया शिक्षा के पेशा में ही रहना आफ्टर कंप्लीटिंग माई पॉलिटेक्निक, तो लगा कि चलो वह निर्णय जो था सही था और परमात्मा की कृपा से मैं भी जहाँ हूँ अच्छा हूँ। मेरी इस पूरी यात्रा में कई लोगों का विशेष योगदान रहा, जिनमें से मैं जिक्र करना चाहूँगा कि जितने भी गोपालगंज जिला के ओशो सन्यासी हैं उन सभी का विशेष योगदान रहा। क्योंकि मैं जब कुचायकोट में आया था तो एक सिंगल व्यक्ति भी नहीं था जो मुझे पहचानता, नॉट ए सिंगल पर्सन, एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं था जिससे मेरी पहचान हो। तो कॉलेज में जब आया तो वहाँ एक संदीप सर उस समय हुआ करते थे क्लर्क, उनके माध्यम से, और पंकज सर भी क्लर्क हुआ करते थे उस टाइम, उन दोनों का सहयोग शुरू में मिला। फिर बच्चों का सहयोग तो ऑफ कोर्स जितने भी बच्चों ने यहाँ पढ़ाई की सबका मिला किसी न किसी रूप में। देन आफ्टर ओशो के जितने भी सन्यासी हैं उन सबसे परिचय हुआ तो उन सबका भी सहयोग मिला, विशेष रूप से बाबूलाल जी का योगदान अविस्मरणीय है, हमेशा साथ रहे मेरे। मिंटू जी, मुरारी जी, हरिमोहन जी, श्री राम प्रसाद, रामा जी, पारस जी, इन सबका सहयोग रहा। और आज जो भी ये संस्था यहाँ पर है तो इन सब का योगदान निश्चित रूप से उसमें रहा है। बाद में श्री मनोज कुमार तिवारी का उल्लेख मैं विशेष रूप से करना चाहूँगा कि उनका भी एक बहुत बड़ा योगदान रहा। और अभी जो वर्तमान कोचिंग संस्था है इसका जो बिल्डिंग है इसके वो ओनर हैं, और मैंने उनसे जाके पर्सनली मिला और अपनी बातों को रखा उनके सामने। उन्होंने मेरे विचारों को अच्छे से समझा और उसके अनुसार ही उन्होंने एक भवन का निर्माण कराया जिसमें आज कोचिंग संचालन हो रहा है, आज चल रहा है जिसमें कोचिंग। तो निश्चित रूप से मेरे पूरे हृदय से भी उनको नमस्कार है और आप अपने जीवन में यूं ही तरक्की करते रहें, यह भी मेरी शुभकामना है। अंत में यह कोचिंग निरंतर इसी तरह से प्रगतिशील हो, आगे की तरफ बढ़ता रहे, इसके लिए पुनः मैं सबसे अपेक्षा रखता हूं कि जो प्रेम स्नेह आपने इतने वर्षों तक बनाया रखा है आगे भी बना के रखेंगे। नमस्कार।